Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए अमेजिंग से किचन टिप्स लेके आई हूँ और स्पेशली आज के जो किचन टिप्स है वो सारे के सारे गैस स्टव को साफ करने को लेकर है, यानी गैस स्टव की डीप क्लीनिंग हम करने वाले हैं बेसिक इंग्रेडिएंट के साथ। कब, कैसे और किस तरीके से साफ करना है सारा कुछ मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। चलिए let's start. Gas stove को साफ करने के लिए सबसे पहले हम एक क्लीनिंग एजेंट बनाते हैं जो हमारे गैस स्टोव को साफ करने में बहुत मदद करने वाला है। तो आधा चम्मच बेकिंग सोडा और बाद में लिक्विड सोप जो बर्तन धोने का आप यूज़ करते हैं वो आप डाल दें, कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, और इसको मिक्स कर ले, मिक्स मिक्स मिक्स, और ये हमारा पेस्ट, मैजिकल पेस्ट बन के रेडी है जो 50% काम हमारा आसान कर देगा। सबसे पहले हम चलते हैं गैस नॉब की ओर जो हम रेगुलरली साफ नहीं करते। आप में से कितने लोग इसे साफ करते ज़रूर बताना। इसमें ही सबसे ज़्यादा गंदगी और चिपचिपापन जमा हो जाता है, जिसके कारण फिर ये जाम हो जाता है और बाद में हमें गैस वाले को बुलाना पड़ता है इसको ठीक करने के लिए। अभी जो हमने पेस्ट बनाया है वो इस तरह से ब्रश के हेल्प से आप अप्लाई कर ले, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इससे जो गंदगी और चिपचिपापन होगा वो सब फूल जाएगा और बाद में हमें साफ करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। गैस नॉब के अंदर के साइड भी आप अप्लाई कर ले, क्योंकि वहीं सबसे ज़्यादा चिकनाहट जमा हो जाती है। ये देखिए इस तरह से। मेरा ज़्यादा गंदा नहीं है क्योंकि मैं रेगुलरली इसे साफ़ करती रहती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपका बहुत गंदा है तो आप आधा घंटा इस पेस्ट को लगा के छोड़ दें और उसके बाद ही इसको साफ़ करें। ये देखिए सारे नॉब्स मैंने निकाल लिए हैं और इसको अंदर मैंने अप्लाई कर लिया है ये पेस्ट। और अब इसको आपको टूथब्रश से ही घिसना है ताकि जो स्क्रू है वो सब अच्छी तरह से साफ़ हो जाए। फिर टिश्यू पेपर ले लें और इसको एक बार वाइप कर लें, यहाँ बिल्कुल भी पानी ना लगाए, इसी तरह से इसको साफ़ कर लें। ये देखिए टिश्यू पेपर के बजाय आप कोई कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं, बट कपड़ा पे फिर दाग लग जाएगा, तो मैं टिश्यू पेपर ही प्रेफर करती हूँ। ये देखिए चिकनाहट बिल्कुल भी चली गई है, एकदम परफेक्टली ये साफ हुआ है। उसी तरह से ये दूसरे नॉब को भी आप साफ कर लें। मैं फिर से बोल रही हूँ, अगर बहुत ज़्यादा गंदा है तो आप आधा घंटा पेस्ट लगा के छोड़ दें और उसके बाद आप इसको साफ करें। नॉब का बाहर के साइड भी ज़रूर साफ़ करें, क्योंकि हमारे मसाले वाले हाथ या कभी आटा हम रोटी बना रहे हैं तो वो आटा सब गिर जाता है, फिर वो नॉब के आगे के साइड भी फंस जाता है, तो उसको भी ज़रूर साफ़ करें। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से इसे साफ़ कर लिया है और बाद में एक वाइप से मैं इसे साफ़ कर लूँगी फिर से, ताकि जो बेकिंग सोडा है वो भी अच्छी तरह से निकल जाए। ये देखिए एकदम क्लीन हो गया है, चिकनाहट फ्री हो गया है। ये जो नॉब्स है इसको मैं हल्के गुनगुने पानी में ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स, हल्का गुनगुना पानी ही लेना है और टूथब्रश के हेल्प से आप इस तरह से इसको साफ कर लें।
आप रनिंग वाटर में भी इसे साफ़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, सारी जो गंदगी होगी, चिपचिपापन होगा, वो सब निकल जाएगा और टूथब्रश के हेल्प से अच्छे छोटे छोटे कोने भी एकदम अच्छी तरह से साफ़ होते हैं। मैं रेगुलरली इसे साफ़ करती हूँ, इसलिए इतना गंदा नहीं है। आप आपके नॉब्स आज ही निकाल के देखिएगा कितने चिपचिपे हैं। बस इसे पोंछ लेंगे। ये देखिए, बढ़िया से हमारे नॉब एकदम नॉन स्टिकी और परफेक्टली क्लीन हुए हैं। ये देख सकते हैं आप कितने साफ हुआ है। और जो बाहर के साइड भी वाइट लाइन होती है, आप अभी जाके देखिए आपके नॉब्स पे इस तरह से जहाँ आटा फंसा होता है तो वो सारी गंदगी साफ हो जाती है, एकदम क्लीन हो चुका है। तो चलिए अब मैं इसे अप्लाई कर लेती हूँ इसके ऊपर, यानी लगा लेती हूँ। ये देखिए, तो नॉब्स को साफ़ करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, अदरवाइज़ फिर ये जाम हो जाते हैं और बाद में हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो इस तरह से आप रेगुलरली हफ्ते में एक बार ज़रूर साफ़ करें। चलिए अब बर्नर के आसपास की जगह को भी साफ़ कर लेते हैं और बर्नर भी मैं आगे आपको साफ़ करना बताऊंगी और इसका स्टैंड भी। पहले हम ये साफ़ कर लेते हैं। देखिए थोड़ा चाय वगैरह उबल गया था तो ये ख़राब हो चुका है। इसे लगभग आपको रोज़ या दो दिन में एक बार ज़रूर साफ़ करें। तो पहले मैंने बेकिंग सोडा थोड़ा सा डाल दिया है, स्पेशली स्क्रू जहाँ है वहाँ मैंने डाल दिया है। और इसको एक्टिवेट करने के लिए इसके ऊपर हम डाल देंगे सफ़ेद विनेगर। विनेगर नहीं है तो आप लेमन जूस का भी यूज़ कर सकते हैं और थोड़ा सा डिश वॉश डाल दिया है। अब टूथब्रश के हेल्प से बस इसो सारी चीज़ों को आपको मिक्स कर लेना है और अप्लाई कर लेना है। रिंग के अंदर तो हमें करना ही है, रिंग के बाहर के साइड भी ज़रूर करें क्योंकि कुछ चीज़ें उबल जाती है, गिर जाती है तो वो वहाँ भी गंदगी फंस जाती है, चिकनाहट फंस जाती है। बस आपको इसको अप्लाई करके रखना है, अभी आपको घिसना नहीं है। तब तक हम बर्नर को सोक कर लेते हैं। तो पानी ले लिया है, एक चम्मच सफ़ेद विनेगर डाल देंगे, आधा चम्मच के करीब बेकिंग सोडा और इसमें हम बर्नर को डिप कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे लिक्विड सोप भी थोड़ा सा। इसको अभी कुछ घिसना वगैरह नहीं है, आपको डायरेक्टली इसी तरह से रखना है। ज़्यादा गंदा है तो आप गुनगुना पानी ले सकते हैं। इसको रख लेती हूँ साइड में। अब ये स्टैंड को भी साफ़ कर लेते हैं और यही पानी से मैं स्टैंड को भी घिस लूँगी। अगर आपका स्टैंड भी बहुत ज़्यादा चिपचिपा है, ऊपर ऑयल की परत जम चुकी है, गंदगी फंस चुकी है, तो आप क्या कर सकते हैं, गर्म पानी ले ले, उसमें स्टैंड को आप डिप कर ले और बर्नर को भी साथ में डिप कर ले और बेकिंग सोडा, विनेगर और डिश वॉश डाल के उसको आधे घंटे के लिए छोड़ दे। मैं इसे रेगुलरली साफ़ करती हूँ, जैसे ही कुछ उबल जाता है, कुछ गिर जाता है तो तुरंत ही मैं इसे वॉश करके साफ़ कर लेती हूँ, तो मेरा स्टैंड इतना गंदा नहीं है। टूथब्रश के हेल्प से आप कोने में भी साफ़ कर सकते हैं ताकि वहाँ पे भी जमी गंदगी आराम से निकल जाए। इस तरह से आप घिस लें और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लें। स्टैंड साफ़ हो चुका है, ये देखिए एकदम साफ़ है। मैं इसे रेगुलरली करती हूँ इसलिए इस पर बिल्कुल भी तेल की परत नहीं है। इसको सोख होने देते हैं। चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं तो मैं इसको साफ़ कर लेती हूँ। टूथब्रश के हेल्प से ही मैं इसे साफ़ करूँगी फ्रेंड्स, बाहर के साइड भी इस तरह से, ये देखिए बिल्कुल मेहनत नहीं लगती है अगर आप इस तरह से लगा के छोड़ देते हैं तो बस फिर तो आपको हल्के से इसको घिस लेना है। टूथब्रश नहीं है तो आप स्क्रबर के हेल्प से भी इसे घिस सकते हैं। अब चलिए, ग्लास वाला मेरा स्टोव है तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा विनेगर डाल देती हूँ और जो लिक्विड सोप है वो डाल देती हूँ और इसे नॉर्मल स्पंज से ही मैं इसे साफ़ करूँगी ताकि इस पर स्क्रैचेस ना आए। कांच वाले पे आप बिल्कुल भी आ, कोई भी शार्प चीज़ें ना लगाएँ। गैस के आसपास यानी कि ये देखिए साइड्स में भी ज़रूर साफ़ करें। ये हम रेगुलरली साफ़ नहीं करते हैं क्योंकि वहाँ पे भी ऑयल वगैरह चिपचिपे स्टेन्स लग जाते हैं फ्रेंड्स, स्पेशली ये देखिए अंडर द ग्लास इस तरह से, तो वो भी आप ज़रूर साफ़ करें। हैबिट डेवलप करें कि जब भी कुछ गिरे तब तो आप साफ़ करें ही, और हफ्ते में एक बार इस तरह से डीप क्लीनिंग भी ज़रूर करें। तो मैंने सारा इसको घिस लिया है एकदम अच्छी तरह से। अब जहाँ स्क्रूज है वहाँ अगर ज़्यादा गंदगी फंसी है तो आप नाइफ़ का यूज़ कर सकते हैं, फॉक का यूज़ कर सकते हैं, या तार वाले ब्रश भी मिलते हैं मार्केट में। अगर आप ऑनलाइन परचेज़ करना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर दें, मैं आपको इसका लिंक भी दे दूँगी। ये देखिए मैंने डीआईवाई ब्रश भी आपको बताया था, तो वो भी आप बना सकते हैं और उससे भी आप साफ़ कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से ये वाला ब्रश ये एकदम कोने में अच्छी तरह से घूमता है, ये देख सकते हैं आप। और अब चलिए गैस तो मेरा अच्छी तरह से साफ़ हो चुका है, बर्नर को देख लेते हैं। तो बर्नर को अब मैं इसी तरह से टूथब्रश से ही घिस लूँगी फ्रेंड्स। देखिए जैसे सब लोग बताते हैं मैं वैसे नहीं बताऊंगी कि एकदम से बर्नर चमक गया, नए बर्नर नहीं बताऊंगी। बर्नर चमकेगा नहीं फ्रेंड्स, बट इसके जो होल्स है वो एक एक खुल जाएंगे, बिल्कुल भी ब्लॉक नहीं रहेगा आपका बर्नर। इसको नॉर्मल आप सोप से फिर से घिस ले और इसको साफ़ कर ले। जैसे सब बताते हैं, मैं फेक वीडियो कभी भी नहीं लाती हूँ आपके लिए, एकदम ओरिजिनल और जो काम करने वाले वीडियो ही आपके साथ शेयर करती हूँ। इसे वॉश कर लिया है, इसे सूखने देती हूँ। चलिए तब तक हम गैस को वॉश कर लेते हैं। तो मैं बॉटल में ही पानी ले लेती हूँ और इस तरह से मैं इसे साफ़ कर लूँगी और फिर गैस को उठा के जो पानी है उसको पीछे की तरफ इस तरह से निकाल लूँगी। जो बर्नर है उसके अंदर पानी नहीं जाना चाहिए, अदरवाइज़ बाद में इसको जलने में प्रॉब्लम हो सकती है, तो उतना ज़रूर ध्यान दें। आगे पीछे हाथ इस तरह से घुमाते हुए आप पूरा सोप और जो बेकिंग सोडा हमने डाला था वो सब आप साफ़ कर लें। ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से साफ़ हो जाता है फ्रेंड्स। अगर आप रेगुलरली हैबिट करते हैं गैस को साफ़ करने की तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं होगी। अब मैं यहाँ वाइप ले रही हूँ, माइक्रोफाइबर का कपड़ा आप ले सकते हैं या कोई नॉर्मल कपड़ा कॉटन का भी यूज़ कर सकते हैं साफ़ करने के लिए, क्योंकि कांच का है तो इस पर बहुत फिंगरप्रिंट्स वगैरह लग जाते हैं या पानी के दाग लग जाते हैं। तो इसलिए आप जब भी आप वॉश करें या कभी आप साफ़ करें उसके बाद एक सूखा इस तरह से माइक्रोफाइबर क्लॉथ से आप ज़रूर साफ़ करें तो एकदम चमक जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स गैस एकदम साफ़ हो चुका है और बर्नर अभी थोड़ा सा गीला है तो मैं इसे पोंछ के ही लगा रही हूँ। अगर आप रात को कर रहे हैं तो सुबह तक बर्नर को सूखने दें, उसके बाद ही आप लगाएं।
ये देखिए, बर्नर भी लगा दिया, स्टैंड भी लगा लेती हूँ और सच बताती हूँ, ये जो गैस स्टोव है, ये नौ साल पुराना है फ्रेंड्स मेरा और अभी भी इतना चमक रहा है क्योंकि मैं इसे हफ़्ते में एक बार इस तरह से डीप क्लीन करती हूँ। अगर आप चीज़ों को रेगुलरली साफ़ करते हैं तो फिर वो चीज़ें लंबे समय तक भी अच्छी रहती है और ज़्यादा चलती है। गैस नॉब्स देखिए, एकदम परफेक्टली क्लीन है। दूसरे यूट्यूबर्स जैसे बताते हैं कि गैस बर्नर एकदम चमक गया, आप उनकी टिप फॉलो करके देखिए, वो बिल्कुल चमकेगा नहीं। फ्रेंड्स, मैं फेक वीडियो नहीं लेके आती हूँ, जो ओरिजिनल काम करता है बस वही मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स, ये जो टिप्स मैंने आपको बताई, ये गैस स्टोव कांच के लिए भी है और स्टील का अगर है तो उसके लिए भी एकदम हाइजीनिक बन जाता है, डिसइनफेक्ट हो जाता है क्योंकि हमने विनेगर भी इसमें यूज़ किया है। तो इसी तरह से मैं अपने गैस स्टोव को साफ़ करती हूँ। आप कैसे करते हैं उसके लिए भी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। कैसी लगी ये सारी टिप उसके लिए भी कमेंट करिएगा। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.